Latvia के फेब 2023 इनटेक में अप्लाई करने वाले स्टूडेंट्स को मिला 100% वीज़ा सक्सेस रेट। आज हम इस video में बात करेंगे सितंबर 2023 इनटेक के लिए चल रहे यूनिवर्सिटी इंटरव्यूज़ में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस के बारे में। Then हम बात करेंगे available course options for different streams, different stream के स्टूडेंट्स के लिए available course options, Processing time कितना लग रहा है, एंड फाइनली हम बात करेंगे जिन स्टूडेंट्स को financials and income proof show करने में, Income Proof के बारे में Doubts हैं तो उनके Doubts रिमूव किए जाएंगे। दोस्तों, मैं professor Rohit Gupta, director of Spectrum Overseas Jalandhar, लगातार यूके एंड यूरोप के स्टडी वीज़ा अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, यूरोप का स्टडी वीज़ा Spectrum Overseas के साथ अप्लाई करते हुए आपको ऑप्शन मिलता है ऑल फीस आफ्टर वीज़ा का। दोस्तों, Latvia Study Visa जिन स्टूडेंट्स ने फेब 2023 इनटेक में Spectrum Overseas के थ्रू अप्लाई किया था उनको 100% वीज़ा अप्रूवल रेट मिला। मैं उन स्टूडेंट्स को, उनके पेरेंट्स को, उनकी फैमिलीज़ को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेट करता हूँ। ये सब Spectrum Overseas की expert filing and SOP writers का कमाल है, इंटरव्यू प्रेपरेशन टीम का कमाल है, एंड जिससे स्टूडेंट्स ने बहुत इजीली एम्बेसी के इंटरव्यूज़ क्लियर किए। हाँ, कुछ एक स्टूडेंट्स को, जैसे मैंने पहले भी बताया था अपने वीडियोस में, यूनिवर्सिटी इंटरव्यू में उनको सक्सेस नहीं मिली थी because उनका इंग्लिश लेवल थोड़ा लो था। They were unable to understand the questions of the interviewer, तो उन स्टूडेंट्स को यूनिवर्सिटी इंटरव्यू स्टेज पे ही रिजेक्शन मिला था, बट एम्बेसी स्टेज में किसी स्टूडेंट को रिजेक्शन नहीं मिला। जिन स्टूडेंट्स ने यूनिवर्सिटी स्टेज क्लियर किया उनका इंग्लिश लेवल कुछ ठीक था, तो वो स्टूडेंट एम्बेसी स्टेज पे नहीं रुके, तो उनको क्लियरेंस मिल गई। They are in they are already in Latvia. Now September 2023 intake के लिए काफ़ी स्टूडेंट्स की क्वेरीज रिसीव हो रही हैं, यूनिवर्सिटी इंटरव्यूज़ भी चल रहे हैं। यूनिवर्सिटी इंटरव्यूज़ में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस की बात करें तो यूनिवर्सिटी इंटरव्यूज़ का जो क्वेश्चंस का पैटर्न है वो पिछले इंटेक से बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ। मैंने यूनिवर्सिटी इंटरव्यू के क्वेश्चंस अपने पिछले video में बताए हुए हैं। आप Latvia Study Visa वाली या यूरोप स्टडी वीज़ा वाली चेकलिस्ट में जाकर हमारा पिछले इंटेक वाला video, अगर आपको यूनिवर्सिटी क्वेश्चंस की प्रेपरेशन में कोई डाउट है या किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं वो आप जानना चाहते हैं तो उस video को कंप्लीट ज़रूर देख लें। Now further बात करें कोर्स ऑप्शंस के बारे में तो आर्ट स्ट्रीम वाले स्टूडेंट्स जो हैं वो एनरोल हो रहे हैं टूरिज्म एंड हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट में, बैचलर्स एंड मास्टर्स दोनों लेवल्स पे ये कोर्स अवेलेबल है। लाटवियन यूनिवर्सिटीज़ में, डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में आपको ये कोर्स आ, मिल जाएगा। एंड आर्ट्स वाले स्टूडेंट बिजनेस मैनेजमेंट भी ऑप्ट कर रहे हैं, both at bachelors and masters level. Commerce वालों के लिए तो ये अच्छा ऑप्शन है ही है। एंड uh, uh, जो नॉन मेडिकल स्ट्रीम से हैं वो bachelors and masters in computer system या आईटी के कोर्सेज के लिए ऑप्ट करें और तो उनको बेटर रिजल्ट्स मिल सकते हैं। सो कोर्स ऑप्शंस के बाद Processing time की बात करें, Processing time के रिगार्डिंग काफ़ी कॉल्स आ रही हैं, तो कितना Processing time लगेगा, हमें सितंबर के लिए कब स्टार्ट करना चाहिए। तो processing time is generally three to four months. तो अगर आप सितंबर इनटेक के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको लेट से लेट मई तक तो अप्लाई कर ही देना चाहिए, बिकॉज इसमें एआईसी भी होता है, एम्बेसी भी टाइम ले लेती है, कभी-कभी अपॉइंटमेंट का भी चक्कर पड़ जाता है। तो आपको जल्दी से जल्दी बिना वेट किए हुए Spectrum Overseas के एक्सपर्ट काउंसलर्स को nine eight triple five nine eight five eight five पर कॉल करके अप्लाई करना चाहिए। नाउ फर्दर बात करें कि काफ़ी स्टूडेंट्स के डाउट्स थे कि फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स के रिगार्डिंग एंड जो एम्बेसी को फाइल में Income Proof शो करने होते हैं वो कैसे शो करने हैं, तो उसके रिगार्डिंग हमारे काउंसलर्स से आप कॉल करके पूरी कंसल्टेशन ले सकते हैं। ये थोड़ा सा लेंथी टॉपिक है, इसको मैं इस वीडियो में कवर नहीं कर सकता, बट आपको बिल्कुल भी इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। देयर आर सॉल्यूशंस और आप बहुत ईजीली इसको अपने आप से ही ये रिक्वायरमेंट्स फुलफिल कर सकते हो। जस्ट वो थोड़ा सा समझने की बात है, राइट। तो आप इसके लिए भी हमारे काउंसलर्स को nine eight triple five nine eight five eight five पर कॉल करें। Latvia Study Visa और यूरोप के अदर कंट्रीज़ के स्टडी वीज़ा के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी हो आप हमें कंटैक्ट करें या फिर अपने क्वेरीज नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। हम जल्दी से जल्दी आपको रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। Thank you so much.